हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे न्यूजेन केमिकल कंपनी के बारे में, जिसके आज यहाँ पर क्वार्टर फोर के रिजल्ट का अनाउंसमेंट हमें देखने को मिला है और साथ ही कंपनी तरफ से डिविडेंड भी दिया गया है निवेशक को। तो कंपनी कितना अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दिखा रही है अपने रिजल्ट के अंदर और उसके इम्पैक्ट स्टॉक प्राइस पर कैसे दिखाई देंगे वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। न्यूजेन केमिकल कंपनी की खासियत की बात करें तो इस कंपनी ने बहुत बड़े धमाके कर कर दिखाए हमें। अब तक रिटर्न में भी आप देखेंगे तो 400% का रिटर्न बहुत ही कम समय में कमा कर दिया। लिथियम से रिलेटेड जो वैल्यूबल प्रोडक्ट्स एंड जो भी यहाँ पर केमिकल्स वगैरह है ये कंपनी प्रोवाइड करते रहती है। चलिए अभी यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के अंदर जो आप सभी के लिए बेनिफिशियल अनाउंसमेंट हुए उससे रिलेटेड। फर्स्ट अनाउंसमेंट है देखिए न्यूजेन केमिकल कंपनी के अंदर, वो है रिजल्ट से रिलेटेड। कंपनी ने स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड ये बहुत रिजल्ट प्रेजेंट किए एंड कंपनी तरफ से आप सभी के लिए तीन रुपए का फाइनल डिविडेंड भी अनाउंस किया गया। तो आप दोस्तों इसका फ़ायदा ले सकते हैं। neogen chemicals इस कंपनी के अंदर यहाँ पर आप रिजल्ट देखेंगे तो काफ़ी चौंकाने वाले फिगर्स यहाँ पर दिखाई देते हैं। कंपनी के जितने भी यहाँ पर नंबर है वो सभी इन करोड़ में है। पहले यहाँ पर हम स्टैंडर्ड रिजल्ट देखेंगे कंपनी के और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कंपनी के नेट इनकम को। यहाँ पर जैसे 2022 जो यहाँ पर मार्च महीना था पिछले साल का, कंपनी ने कमाई की थी देखिए 157 करोड़ के इनकम की, वो बढ़कर देखिए 205 करोड़ हो चुकी है। यानी कंपनी की इनकम बढ़ रही है ईयरली बेसिस पर। एंड सेम सिचुएशन अगर आप यहाँ पर दिसंबर 2022 एंड 31 मार्च 2023 यानी कि दो, अ, मार्च 2023 देखेंगे तो 187 करोड़ से कंपनी का इनकम बढ़कर 205 करोड़ रुपीस हो चुका है। मीन्स दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो neogen chemicals कंपनी के इनकम में स्टैंडर्ड बेसिस पर हमें इम्प्रूवमेंट दिखाई दी है। अभी नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, कंपनी का नेट प्रॉफिट किस तरीके से कंपनी ने कमाया, तो यहाँ पर सभी को चौंका दिया कंपनी ने, क्योंकि पिछले साल कंपनी कमा रही थी 15 करोड़ रुपए, वो घटकर हो गए 14 करोड़ रुपए। यानी कंपनी के अंदर आप देखेंगे तो डाउन परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस पर आप चेक करेंगे तो फ्लैट नंबर है, यानी कि कोई भी ज़्यादा अप्स एंड डाउन हमें क्वार्टरली बेसिस पर नहीं दिखाई दिया न्यूजेन केमिकल कंपनी के अंदर। बट दोस्तों ईयर एंडेड बेसिस पर देखेंगे तो कंपनी ने यहाँ पर प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट दिखा दी। 44 करोड़ से कंपनी का प्रॉफिट बढ़कर 50 करोड़ हो गया, यानी कि 6 करोड़ की इंप्रूवमेंट कंपनी ने ईयर एंडेड बेसिस पर स्टैंडर्ड रिजल्ट में की है।
और जो क्वार्टरली कंपैरिजन क्वार्टर एंडेड हमने किया उसके अंदर स्टैंडर्ड रिजल्ट के ही अंदर की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर कंपनी ना ईयरली ना क्वार्टरली अच्छा परफॉर्म कर पाई है। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में। स्टैंडर्ड तो देख लिए, आप कंसोलिडेटेड को भी अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। रिजल्ट देखने ज़रूरी है जिससे हमें पता चलेगा कि कंपनी कैसे इम्प्रूवमेंट कर कर दिखा पा रही है। तो यहाँ पर भी आप जैसे कंसोलिडेटेड रिजल्ट में भी देखेंगे दोस्तों तो नियोजेन केमिकल कंपनी ने सेम सिचुएशन बता दी है स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड के अंदर। यहाँ पर भी यहाँ पर 15.64 जो करोड़ का प्रॉफिट था वो घटकर 14.31 करोड़ रुपीस हो गया है, यानी कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा डाउन यहाँ पर दिखाई दिया ईयरली बेसिस पर। एंड क्वार्टरली तो देखेंगे फ्लैट परफॉर्मेंस है बिल्कुल, यानी कि बहुत कुछ गिरावट नहीं, ना कोई यहाँ पर बड़ी तेज़ी नेट प्रॉफिट में। अभी बात करते हैं कंपनी के बारे में। यहाँ पर आप दोस्तों जैसे देखेंगे न्यूजेन केमिकल्स कंपनी का जो शेयर है वो डेढ़ हज़ार रुपये पर ट्रेड कर रहा है। एंड इसके अंदर रिटर्न आप देखेंगे लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छे कमाकर कंपनी ने दिए। 2019 में दो सौ बासठ रुपये का शेयर था और आज डेढ़ हज़ार का हुआ है। एंड एक साल में भी आप देखेंगे तो नाइन परसेंट के रिटर्न इसने कमा कर दिए हैं। कंपनी स्मॉल कैप की है, अप्स एंड डाउन होते हैं और रिजल्ट थोड़े यहाँ पर फ्लैट आने के वजह से इसके अंदर प्रेशर भी आपको दिखाई दे सकता है। ये माइंडसेट बनाकर चलना। अभी देखिए नियोजेन केमिकल लिमिटेड जो कंपनी है ये इनकारपोरेट कब हुई थी? 1991 में। मैन्युफैक्चरिंग बहुत से special chemical, lithium based organics and बहुत से वेरियस कंपोनेंट और pharmaceutical, agrochemical and engineering industry से रिलेटेड केमिकल्स वगैरह ये कंपनी मैन्युफैक्चर करने का काम करती है। इसका यहाँ पर मार्केट कैप देखेंगे तो 3798 करोड़ का मार्केट कैप है और पी रेशियो इसका थोड़ा महंगा ही है। पी रेशियो से जो यहाँ पर आप कंपैरिजन करेंगे R O C and R O E को, ये कम होने चाहिए पी रेशियो से, सॉरी यहाँ पर ज़्यादा रहने चाहिए, पी रेशियो कम रहना चाहिए। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा पी रेशियो जो रहता है वो कम रहना चाहिए और ये जो R O C E and R O E है ये ज़्यादा रहने चाहिए। थोड़ा कन्फ्यूजन आपका भी और मेरा भी नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये पॉइंट्स देखा कीजिए। क्या होता है, हम सिर्फ पी रेशियो को देखते हैं, पी रेशियो यहाँ पर दिख गया सस्ता तो ख़रीद लिया, बट उसके साथ में आपको ये दो चीज़ें ज़रूर देखनी चाहिए जिसके अंदर आपको अच्छा आउटपुट मिल सके। अभी हम जैसे बात करें कंपनी के फंडामेंटल के बारे में तो कंपनी के अंदर इम्प्रूवमेंट धीरे-धीरे हो रही है। कंपनी का प्रॉफिट ईयरली बेसिस पर स्ट्रॉन्ग अच्छी तरीके से कंपनी के अंदर बढ़ते हुए नज़र आ रहा है। और कंपनी एक समय ऐसा था जो सिर्फ और सिर्फ चार या तीन करोड़ रुपए कमाती थी, वो कंपनी आज यहाँ पर पचास करोड़ रुपए कमा रही है। तो इसका फ़ायदा लीजिए। अगर आपके पास शेयर्स है तो आपको घबराने की बात नहीं है, कंपनी सुपर है और इसके अंदर इम्प्रूवमेंट आने वाले समय में ज़रूर दिखाई देगी। और आप खुद देख लीजिए, यहाँ पर डीआईएस ने 20 परसेंट का निवेश किया है, एफआईएस ने 4 परसेंट का निवेश किया और प्रमोटर के पास 60 प्रतिशत का स्टेक है और पब्लिक के पास 15। तो कंपनी में क्वालिटीज़ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो निवेशक प्रॉपर तरीके से डिटेल्स देखे हैं उनको समझ में आता ही होगा कि क्या-क्या इसके अंदर वैल्यूबल पॉइंट्स हैं। एंड दोस्तों, यहाँ पर हमने पिछले जो न्यूज़ वगैरह आए थे कंपनी में, वो भी यहाँ पर हम देखे हैं कि कंपनी ने जो यहाँ पर एक्विजिशन किया था 25 करोड़ का, जिससे इस कंपनी में हमें बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली थी। और यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, कंपनी ने स्पेशल केमिकल जो कंपनी है उनकी तरफ से जो यूएस बेस्ड कंपनी है उनको एक्वायर किया गया था। बहुत अच्छी बात है, जिससे यहाँ पर कंपनी को बेनिफिट मिल रहे थे। और यहाँ पर ये कोई पुरानी न्यूज़ नहीं है, यहाँ पर मार्च महीने की न्यूज़ है, आप इसको देख सकते हैं। तो इस तरीके से कंपनी के अंदर बेनिफिट्स है, ज़रूर नज़र रखिए। Thank you.